हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल kumar knowledge 2.0 पर। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। कौन सा फसल का जन्म स्थान क्या है, मतलब कोई फसल कहाँ पर सबसे पहले उगाया गया। धान है, धान तो दुनिया में इस समय हर जगह है, हर जगह चावल खाया जा रहा है, लेकिन सबसे पहला कोई ना कोई ऐसा देश तो रहा होगा जहाँ पर सबसे पहले धान उगाया गया होगा। गेहूं है, गेहूं इस समय हर दुनिया के हर देशों में है, तो कोई ना कोई ऐसा देश तो पहला रहा होगा जहां पर सबसे पहले गेहूं उगाया गया होगा। तो आज हम ऐसे ही कुछ फसलों के बारे में जानेंगे कि उनका जन्म स्थान कहाँ है, सबसे पहले वो कौन से देश में उगाया गया। तो दोस्तों, आप हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए हम वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहला है धान की फसल। जो धान का क्रॉप है ये विश्व में सबसे पहले भारत व इंडोनेशिया में इनका जन्म स्थान माना जाता है। जो धान है, धान का जन्म स्थान भारत और इंडिया इंडोनेशिया को माना जाता है। धान से बना चावल आज दुनिया के हर देशों में है, लेकिन शायद ही वैसे ही कोई किसी किसी को मालूम है कि धान का जन्म स्थान भारत व इंडोनेशिया है। दूसरा है मक्का, मेज, जिसका जन्म स्थान मध्य अमेरिका है। तीसरा है गेहूं, गेहूं का जन्म स्थान मध्य एशिया को माना जाता है। तंबाकू, इसका जन्म स्थान दक्षिणी अमेरिका को माना जाता है। rubber, rubber का जन्म स्थान दक्षिण अमेरिका, ब्राजील को माना जाता है। जौ, जौ का जो जन्म स्थान है वो चीन को माना जाता है। arhar, arhar जो है इसका जन्म स्थान अफ्रीका को माना जाता है। सोयाबीन, सोयाबीन का जन्म स्थान चीन को माना जाता है। और mung, mung का जन्म स्थान भारत को माना जाता है। mung की जो दाल है ये सबसे पहले हमारे भारत देश में उगाई गई थी, इसीलिए इसका जन्म स्थान भारत को माना जाता है। इसके बाद है ज्वार, ज्वार का जन्म स्थान भारत को माना जाता है। उर्द, उर्द की दाल भी भारत को माना जाता है, उर्द का जन्म स्थान जो है भारत है। मसूर की दाल, मसूर जो है, मसूर का जन्म स्थान चीन को माना जाता है। अमरूद, अमरूद हमारे भारत देश में हर जगह है, दुनिया में कई जगह है, हर देशों में है, लेकिन इसका जो जन्म स्थान है वो अमेरिका है। अमेरिका में अमरूद का जन्म स्थान है। उसके बाद में है टमाटर, टमाटर मैक्सिको में है, टमाटर का जो जन्म स्थान है वो मैक्सिको है। बाजरा, बाजरा का जन्म स्थान अफ्रीका है। चाय, चाय की जो फसल है उसका जन्म स्थान चीन को माना जाता है, चाय का जन्म स्थान चीन है। कहवा मतलब कॉफी, कॉफी का जन्म स्थान ब्राजील है। आलू, आलू का जन्म स्थान पेरू और ganna का जन्म स्थान भारत। तो ये थे कुछ फसलों के जन्म स्थान के बारे में। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग चीज़ है क्योंकि आज दुनिया के हर देशों में हर चीज़ उपलब्ध हो जाता है, पाया जाता है, लेकिन वो कहाँ पर उगाया गया, कहाँ पर पाया गया सबसे पहले, उसके बारे में भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छा है। तो इसीलिए मैंने इन सभी चीज़ों के बारे में, सभी के जन्म स्थान के बारे में बताया। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए।